सब्सक्राइब नहीं बेगे तरवाइब सब्सक्राइब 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 हुआ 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 भुआ हुआ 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 है मोभने सी गजारी शे बारा महरवानी आपको खड़े नहीं बेठ जाएं हा दर्स दिला जवाब पे दा कर दर्स दिला जवाब पे कोई आली जणाब पे दा कर कोई आली जणाब पे के शायर आली बैत है तो फिर के शायर आली बैत है तो फिर आली जवाब पे दा कर दिला जवाब पे के दा कर दर्स दिला सलवात पड़े मुहम्मद वाले मुहम्मद पड़े रच चार मिस्रे हलातِ हज़रा को नजर में रखते हुए बिलकुल नहीं मुलाज़ा फर्मा ले और अभी हकीकत ये कि इन लोगों ने भी नहीं सुना अभी इन लोगों बैयार में दिग गिया हमका हमारी मश्की हो जाएगी कुछ नहीं भी हो जाएगा मुलाज़ा फर्माएगा हक परस्तों कि इनके सारी परे वारि मुखा शना सकयने लगेए के वार मौता शना तीसरा और चो था मिसरा के लिम का ए तेरा में भूल गये के लिम का ए तेरा में भूल गये एह तेरा में लिबास करने लगे एह तेरा में लिबास करने लगे हक परस्तों संजा इदर आएग बेड़ जा बेटा सामने अज़ाते आखरी चार में से मुलाज़र फार्मा लेख से बाद सलम के चंद आशार हा जिस घड़ी मैं कर बला की सर्जमी पर आए गया जिस घड़ी मैं कर बला की सर्जमी पर आए गया यूं लगा जैसे के मैं परदेस से गर आए गया आए यूं लगा जैसे के मैं परदेस से गर आए गया अपने हातों जिड़ी अपनी बढ़ाने के लिए के अपने हातों जिड़ी अपनी बढ़ाने के एक कफन एक बेक कफन के दर से ले कर आए एक कफन एक बेक कफन के दर से ले कर आए गया जिस गड़ी सलवात पने मुहमद वाले मुहमद पर सलवात पने मुहमद वाले मुहमद पर मुमनिन एक मतला पांच शेर हैं बिल्कुल तरो ताज़ा क्लाम चुकि बाश्चा से वादा किया था उन्होंने कहा था एक कुछ क्लाम का ये तैयारी हो रही थी हाजी साब के हैं लेकिन उनके हैं चुकि अप क्राइटेरिया बना दिया गया है तो बीस मिनट में ये सलाम और मरस्या मुमकिन नहीं है इन्शाला हमाँ ट्रेडिशनल सोस्कानी पुराने जमाने की की जाएगी वो हम अपना जो अर्मान यहीं पूरा कर लेते हैं और इन्हीं लोगों को वहाँ भी रहना है बतरे खास मतलब पेशे खिद्मत हैं मुलाज़ा फरमा ले हालाते हजरा को नजर में रखें जो लोग मुझसे करीब हैं वो इस मतले का ज्यादा अच्छे से मतलब समझ सकते हैं मुलाज़ा फरमा ले मतलब मुलाज़ा फरमा ले यकी के साथ कहते हैं के ऐसा हो नहीं सकता यकी के साथ कहते हैं के मुलाज़ा फरमा यकी के साथ कहते हैं के ऐसा हो नहीं सकता जिसे अल्ला है इसत दे वो रुसवा हो नहीं सकता जिसे अल्ला है इसत दे वो रुसवा हो नहीं सकता यकी के साथ कहते हैं हमारे अब कमी हैं उसी कमी पुझागर करने कोशिच की गए मुलाज़ा फरमाएं नहीं सकता के वली हो के अली करते हैं मजदूरी यहूदी की वली हो के अली करते हैं मजदूरी यहूदी के तो फिर एक चाहने वाला निकमा हो नहीं सकता तो फिर एक चाहने वाला निकमा हो नहीं यकी के साथ के बाया इतराज होता है कि तबर्रा मत पढ़िये और लोगों पे लानत में बज़े शेर मुलाज़ा परमाएं नहीं सकता के सरे दर्बारी जिसीने फात्मा जहरा को जुठी लहाया के सरे दर्बारी जिसीने फात्मा जहरा को जुठी जाली मिस्रा कोई उससे बड़ा दुनिया में जूठा हो नहीं सके कोई उससे बड़ा दुनिया में जूठा हो नहीं सके यकी के साथ बतारे खास शेर मुलादे फरमाएं के ऐसा हो नहीं सकेता के तबीबे जिस में कितनी भी दवाएं दे के तबीबे जिस में कितनी भी दवाएं दे दूठा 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 हो नहीं सकेता फरीज बुच्ज अहले बैत अच्छा हो नहीं सकेता यकी के साथ सारे बुज़र्गों से खास तबज्जव चाहता हो जितने बुज़र्गे हम उचुद हैं खुसुसी तबज्जव मुला सलमत रुचे मुलें उदू आले अहमद पर जवानिया नहीं सकती उदू आले अहमद पर जवानिया नहीं सकती मुहिबे हैं दर करार बुखा हो नहीं सकता मुहिबे हैं दर करार बुखा हो नहीं सकता कोई बी काम ना मुमकिन नहीं आसफ जमाने में कोई भी काम ना मुमकिन नहीं आसफ जमाने में इरादा करें ले गरे इनसान तो क्या हो नहीं सकता यादा गरे इनसान तो क्या हो नहीं सकता यादी के साथ फातिहा खातिए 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 टौसुत्व कूंची जंस अर्श शुल्हों टौसूंग अल्हों आसूंगा। अमस अम्हारा सब्सक्द करें जया है सलोओाते करते साम् religi कि अटेर गोटें जर की को पिताए देदेगे। कि आज़ा हम जरे लोगरे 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 लोगरेते यिको अर्सेल वत बादे मुहममेड वाले मुहमपारी लोो से लोटाराई साथ, लोगा लगाराई इसमाने ओप माने, लुवे वॉशे लोगाई लोगां लोगाई बेता है लग जो जो ऊगदिए झाला हुट जो ज रच हुट ज़ ज़ जए झाला हुट ज़ ज़ जए जँ झाला हुट रचुगी वलादेन के सलसले के मेजले से लहाज़ा बरसिया बहुत कम पढ़ा जाता है बीबी जनाब सोगरा का ने जो खत रवाना किया मौला हुसाइन के नाम उसी खत के चंद बंद रहवाल के शकल में मौलाज़ा फरमा ले सफ़े से जब के ना शबीर की खबर आमी दुबै में सोगरा चचा के गए मौहम्मद हनफी ने कहा कि धै वो रो के बोली के अब तक ना कुछ खबर चचा बताओ के किस तरह दिल को चेन ना भाई आया ना खत आया ना हुसें ना भाई आया ना खत आया ना हुसें सफे से जब के ना शबीर के खबर आया ये कहे के उनका कलमदान वो उठा आयला और इलते मास किया है हुसेंन के बाई मुझे तो है ना तवानाई और नबे भाती जी को तकलिफ देने हैं मेरी तरफ से रखम एक अज़दार मगर कोई ना दकीका परोगजार दे शबीर से जब के ना शबीर के अबर उठा के काघजों कामा दिया चचा मैंने मैं लिखता जाओं तू बतलाती जाके कामा दूरों के बोली बहुत खुब आई अले के यही मैं चाहते थे तुम जियों सदे मेरी तरफ से वो अल्काबल की यो बाबा कहनी जे लिखती हैं जिस तरहां अपने आल का सफर से जब के ना अब यहां से खत के कुछ आपन मुलाए जबाबा अब अपने हाल से देती हूँ आपको यह खबर के दम बादम मेरी हालत है मेर्जे से अपने ना घर में दाना हरना पास कुछ जरू जे तब का जोर है और रोजा राती हूँ कोई भी चीज एमा में जमन नहीं घर जो मर भी जाओं तो दो घज का पन नहीं घर जो मर भी जाओं तो दो घज का पन नहीं आए बाबा रजब की तीस्वी को तुमने घर किया कुमारे बाद हुई तीने इदे बाद बाद शबे बाराते हुई दूसरे महीं ने बरुए हमजा नती मुझ में पाते हाए तमाम रोज तड़कते तड़कते राते हमारे घर में नहीं देशबे बराते हमारे घर में नहीं देशबे बराते एए बाबा तुम्हारे बाद जो दिनी इदे फितर का घरान के मेरी हम जोलियों ने रुले किसी ने गहना किसी ने लिबास दिखे कोई ये बोली कैईदी में हमने ये हर एक खुशता मगर मेरे लब पे ना ले सफर में सब मेरी दी के देने वाद है बाबा वो खुश हो ईद में क्या जो खलाब का मा आईदा खासम लो बाबा जो कुरता पटाउता आईदा वतने को लोट के आना जो पिर तुमा आरा हमारी इद तो कुन बेकी दीद है जब अपना आए उसी रोज एद है जब अपना आए उसी रोज एद है बाशवे से जब के ना आए हाँ हज़राद, मजलिस का बाकाइदा आगास सोस्खानी से हो चुका है जनाब गोहर अलीजेजी साब आमके अमने वाज़ाद ने मजलिस का आगास सोस्खानी से कर दिया है गालबन मुमनिन के अज़ान आलिया तक आवास पहुच चुकी होगी कि मजलिस का आगास हो चुका है मेरी फिरिस में चनाब एतिशाम साथ मौजूद है जिनको मौजूम नजर ने अपकीत पेश करनी मैं एक बार फिर एले मौल्ला से बसददब गुजारेश गुजार हूँ खास तोर से बुजर्ग हज़रास से कि वो फर्श अजर बतशेफ लाएं मौल्लिस का बागाइद आगास हो चुका है जनाब एतिशाम साथ को आवाज देने से पहले एक इलान समात फरमा ले हज़रात कि दो जुलाई रोज दोवार सुबा आड़ बजे इसी अज़ाख खाने मे मरहुम महदी हसन इबन महमद हाशिम मरहुमा मासुमा बेबी बिनते से इफ्तिकार हुसेन एलिया महदी हसन मरहुम मजल्स मनकित की गई है मजल्स बरसी इस मजल्स को खताब फरमाएंगे हुज़त लिसलाम आले जनाब मौलाना सेद महमद अफ्तिकार हुसेनी साब के बिल्स बना रस दो जुलाई सुबह आड़ वजे इसी हज़ाख खाने में अब मैं इसे आवाज दूँगा जनाब एतिशाम जनपुरी साब को कि सर जो शबीर की चोखट पे जुका देता है हम अगर चाहे तो जननत कभी सोधा कर ले हम अगर चाहे तो जननत कभी सोधा कर ले इतना सर्माया हमें फर्ष अजा देता है इतना सर्माया हमें फर्ष अजा देता है इन्हों मिस्रों के साथ मैं गुजर गुजरूं बित्रीन लबो लेजी के शायर छोटे भाई जेनाब इतिशाम जौन बुरी साहब से कि वो तश्रीफ लाए बरगाए अमाम में मज़ूने जरना अकिदत पेश करें बावाद बना सलवाद पढ़ें या फजरत अभी मजलिस का आगाज हुआ तन्वीर भाई का हुक्म है कि यहीं से पढ़ा जाए तकरार रही है तो आगाज जो है खीज रहा है माईक बहुत जादा और बिल्कुल तरो ताज़ा कलाम जनाब गवर साब आपको बिल्कुल ताज़े ताज़े कलाम सुना रहे थे तो बिल्कुल ताज़े कलाम हमारे भी है तन्वीर भाई और के दिन से जो है साइकल चल रही थी लेकिन देखिए कितना काम्याब होता है पुरानी रदीफ है लेकिन कुछ नया ख्याल है हमसे बेटर जनाब तन्वीर साब समझ सकेंगे गौवर भाई मुलाइदा फर्मा है पेश करता हूं जंजर भाई उलाज़ा फर्माएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए जो इनके सिवा है जो इनके सिवा है वो है बेकार की आखे मतला मुलाइदा फर्माएं हुजूर मुलाइदा फर्माएं जो इनके सिवा है वो है बेकार की आखे है गोहर नयाब आजादार की आखे जो इनू के सिवा है वो है बेकार की आखे है गोहर नायाब अजादार की आखे और हुसने मतला मुलाइजा फर्माएं सरकार देखीगा शाद कोई नया रुख मुलाइजा फर्माएं क्यों खाफ जड़ा है रसनोदार की आखे क्यों खाफ जड़ा है रसनोदार की आखे क्या सामूने है मीसा में तमार की आखे क्यों खाफ जड़ा है रसनोदार की आखे क्या सामूने है मीसा में तमार की आखे अए और शेयर मुलादा फर्माएं महशे में चले आएं महशे में चल आए हसने निके नाना रोते हुए कहती है गुनेहगार की आँखे है रोते हुए कहती है गुनेहगार की आँखे एक आख है शाबीर तो एक आख हसन है एक आख है शाबीर तो एक आख हसन है है दोनों ही है दोनों यही एहमद मुखताः किया के यह दोनों यही एहमद मुखतार किया के और यह वे शेर खुस्व सी तोर बेरे मुलादा फर्माएंगे अब तक है जूकी तालिबे बैयत की निगाहे अब तक है जुकी तालिमे बैयत की निगाहे युँखवू जदा कर गई इनकार की आँखे युखवू जदा कर गई इनकार की आँखे बतोरे खास मुलादा फर्माएं गवर भाई और उसके बाद एक शेर आखरी जहमत मुलादा फर्माएं सल्वात अच्छे मुहमद वाले मुहमद पर वो बात भी करता है तो आखों को जुगा के वो बात भी करता है तो आखों को जुगा के आखों से कहां मिलती है माकार की आखे आखों से कहां मिलती है वो बात भी करता है तो आखों को जुगा के आखों से कहां मिलती है माकार की आखे आखों से कहां मिलती है ये शेर बहुत हसाथ शेर मुलादा फरमाए बढ़ता ही नहीं इसलिए मैदान की जानिबू मासूम सकीना पे है रहवार की आखे मासूम सकीना पे है रहवार की आखे है गोहर नायाब अजादार की आखे हजरात ये थे जनाबे थे शाम जोन पुरी साथ जो बाहर गाया मामे मुख्जूम नजर्न अखेद पेश कर रहे थे हजरात क्योंकि बाहर इस हाकीर का भी नाम पेशकानी के एक छोटे से गोशे में है लहाजा मैं चाहता हूँ कि चंदाशार मैं भी पेश करूँ एक सलवाद पाढ़ दें आख हजरात सरकार वा चंदाशार पेश कर दे रहा हूँ देखेगा बहराल इस मजमिय के सामने कलाम पहली बार प्रिश कर रहा हूँ समात करें अगर मौला ने हुसला दिया तो इंशालला पढ़ा जाएगा सितम का पल में जो पानी उतार देता है सितम का पल में पहुँच जाएगा तो पूरा कलाम हुए इंशालला पानी उतार देता है सितम का पल में जो पानी उतार देता है खुदा उसी को जहां की मिहार देता है सितम का पल में जो पानी उतार देता है खुदा उसी को जहां की मिहार देता है खुदा उसी को जहां की मिहार देता है ये रिस्ते जखमों पे मरहम से कम नहीं हर्गिज़ ये रिस्ते ये रिस्ते जखमों पे मरहम से कम नहीं हर्गिज़ अली का जिकेर दिलों को करार देता है अली का जिकेर दिलों को करार देता है एक मन्जील तक लाँगा समात करें अली का चाहने वाला खिलाफ जल्म उसितम अली का चाहने वाला खिलाफ जल्म उसितम हर एक लाँव को खंजल की धार देता है हर एक लाँव को खंजल की धार देता है शेर समात करें मौला के चैने वाले मौजूद है और सबका ये जाविया भी होगे और सबके सामने ये चीज़ें आई होंगी जरूर ये मेरा अपना मुशाइदा है खास तो उसे समात करें बतर रहे खास जो एक पैसा भी देता है नाम है दर पर जो एक पैसा भी देता है नाम है दर पर फकीर उसे को दोएं हजार देता है फकीर उसे को दोएं हजार देता है समात करें शेर अली का इश्क सनद है तहारत खूंकी अली का इश्क सनद है तहारत खूंकी अली का जिकर मुकदर सवार देता है अली का जिकर मुकदर सवार देता है अली का जिकर मुकदर सवार देता है शेर समात करें सारे अज़ादार मौजूद है खास समात करें तारीख नजरों में हैं समात करें जब भी जल्म ने आवाज उठाई है इसी फर्षे अजा से आवाज बलंड हुई है जवाब यहीं से मिला है समात करें मौला के चाहने वाले मौजूद है बस ये दो शेर के जाहिमत कि यजीदियते के एरादों का चोदा सदियों से यजीदियते के एरादों का चोदा सदियों से यजीदियते के एरादों का चोदा सदियों से जवाब फरीश औ अजाबार बार देता है जवाब फरीश औजाबार बार देता है बस शेर समात करे ले आखरी शेर समात करें कि वो हाथ जिसे को यदुल्लाई जेब देती है वो हाथ जिसे को यदुल्लाई जेब देती है भड़ा उसी को तमामख तियार देता है बसd ए कि आखरी श्यर खत्म दौा इंशा घुल्ष भी कि जेज़े बुरसे करेंगे खासत तो थे श्यर समात करें मुलाबास के चाहिने विए मवजुद हैं समात करें कि हुसین आप का भाई है सिर्फ ऐसा सकी हुसین आप का भाई है सिर्फ ऐसा सखी हुसین आप का भाई है सिर्फ ऐसा सखी बगएर हाथों के जोबे शुमार देता है हुसین आप का भाई सखी है इबन सखी बगएर हाथों के जोबे शुमार देता है सल्वार बर महम्मद और महम्मद हजरात एक बार एलान और समात फर्मा लें जैसा कि मुझे बताया गया है धो जोलाई इतवार सुबार बजे इसी अज़ा खाने में एक मजलिस बरसी मनकित ली गई है इस मजलिस को खिताब फर्माएंगे हुज़त इसलाम आले जैना मौलाना स्यद मुहमद अखियल हुज़त इसलाम अले जैना मौलाना बनारस आफ वजरासे मजलिस में शिर्केत को गजारीश है अब मैं आज की इस मजलिस के खतीब उजाकर हर्दिल अजीज खतीब बेहतरीन बयान मौन फरीद लहजा मरी गुजारीश हुज़त इसलाम अले जैना मौलाना स्यद जमीर अदरसाब के बिला करार रिए सी कि वो रोना के अफरोज इमिंबर हुँ बाबाजे बना नहरे सलवासे आप अबरास सबार करें थोड़ा थोड़ा करीब आजाएं आप अगर जहमत नहों थोड़ा थोड़ा आगे आजाएं तक एक सिमट के बैठने में एक थोड़ा सा अजय अद्वारा करें कराव फाति हा नहीं नहीं है दोड़ रही कि आप आप हम है कि आप जयादना अभुन व्यादी आप इस दोड़ी आप इस लाहुल वला गुवत इल्लाह पिल्लाहिल अली अलाजीम अजुद बिल्लाहिल स्मीब अलीम मिन श्शेटान इलाइन इर्रजीम बिस्म ल्लाह इर्रह्मान इर्रहीम अल्हम्दु लिल्लाह ल्जी लम यत्तकि साहबतां वला वलदां वलम यकुल लहु शरीकٌ फिल्मुल्क वलम यकुल लहु वलिय म मन ज्जली वकबिरहु तक्बीरा वस्सलात वस्सलाम वत्ताहियत वलिक्राम अला रसूल नबी लुम्मी सेदिना वमुलाना अबिल्कासिम मुहम्मद वालिह तयबीन ताहिरीन अल्मासुमीन वलाणत ल्लाह अला अदाइहिम अज्माइन मिन अलान इला कियाम युम अद्दीन अमा बढ़्द वकद काल इमाम अर्रिजा अलेहिस्सलात वस्सलाम बिस्मिल्लाह अर्रह्मान अर्रहीम कुन मुहिबन लि आल मुहम्मद व इन कुन तफासिका व कुन मुहिबन लि मुहिबीहिम व इन कानू फासिकीन सलवात पर दे मुहम्मुद व आले कलाम की अब्तदा में गुजारिश है सुरह हम्द और सुरह इखलास की इतलाओत फर्मा कर मरहुम मुहम्मद मस्लिम इबन मुहम्मद हाशिम और मरहुमा अन्वरी बीबी की अरुआ को इसाल फर्माएं को पालतां फो इसाल भालतां वर्मा कर ठाम माहِ जिल्कादा अपने आखरी मरहले में है आज इस महीने की कितनी तारीख है 27 तारीख बस दो दिन या तीन दिन इस महीने के बच्चे है अमोन मजलिसों में जो मुनास्बतें रहती हैं आस पास मैं उसी उन्वान से कुछ नकुछ अर्श करता हूँ ताकि हमें ये एहसास हो हम किन दिनों में जिन्दगी गुजार रहे है माहिसल कादा जो हमारे यहां औरतों के दर्मियान खाली के नाम से मशूर है यानि जिस महीने में कुछ नहीं खाली का मतलब कुछ नहीं एक तरफ माहिस मुबारक रमजान बहुत कुछ है पिर इड औ खुद इड ही काफी है बगरी आड में बगरी इड काफी है गदीर है माह महर्म से लेकर अवल तक आयाम आजा है माह रभ अस्थानी जमाद अलूला जमाद अस्थानी सबके अपने अपने नाम है उनकी फेरिस में लेकिन इस महीने का नाम क्या है? खाली जबकि जमीन की अप्तिदा हुई है तो इसी महीने से हुई है अभी जो पच्चीस तारीख गुजरी है रोज दहुलार्ज यानि जिस दिन अल्लाँ ने इस जमीन को बिछाया और बिछाया से मुराद ये है कि जमीन ने सबसे पहले अपना मुः उस पानी से बाहर निकाला रोज दहुलार्ज और रोज दहुलार्ज में भी बड़े फजीलतें हैं और बड़े फजायल हैं जो लोग उस दिन की आजमत से आशना हैं वो जानते हैं कि मफातिय। जनार और दीगर कुतुब में जो अदिया की कुतुब हैं क्या-क्या फजीलतें बयान हुई और फिर इसके अलावा जिसे हम खाली समझते हैं हमारे आठवे इमाम इमामर रिजा अलेह सलाथ वस्सलाम की विलादत भी इसी महीने है और शहादत भी इसी महीने है जो हमारे मशूर रवायत है 11 जिकाद और 23 जिकाद इसके अलावा इमाम महमद तकी यानि इमाम जवाद अलेह सलाम की शहादत उन्ती जिलकादा जो अभी आने वाली है और खास्तोर से हमारे यहां जो सादात हैं उसमें भी एक बड़ा सलसला है रिजवी सादात का जो रिजवी सादात हैं वही तकवी भी हैं वही जवादी भी हैं वही बुर्गई भी हैं वही रिजवी भी हैं अगर इतना बड़ा सलसला उम्मत को दे दिया है जिस इमाम ने हो उसी इमाम की विलादत का महीना खाली हो जाए तो फिर पुर कौन सा हो गाए जिसके विलादत भी इसी महीने में जिसके शादत भी इसी महीने में और फिर उनकी जो एक पाक बहन हैं मासुमे कुम मासुमे कुम की विलादत भी इसी महीने की अब्तदा में यानि अब्तदा भी बेहतरी जरीय से इंतहा भी इमाम के नाम पे वस्त में दहुल अर्जा है शुरू में भी बरकत है आखरी में भी बरकत है बरकतों के दर्मियान महीना है अगर ये महीना खाली है तो फिर कोई पुर नहीं हो सकता हम किसी महीने को खाली ही नहीं समझते इसलिए कि खाली उनके महीने हो जिनके पास जिक्र अहल वैत नहीं होता जिनके पास अहल वैत का जिक्र है जब चाहें उस महीने को पुर कर सकते है एक सलवात पुर्दे मुहम्मद और अले मुहम्मद अब चुकि मुनासुबत ही यह इसलिए मैंने हदीथ भी मुन्तखब की है इमाम अर्रजा अले सलाथ और सलाम की इमाम इर्शाद फर्माद और कहां इर्शाद फर्माया जब मामुद ने इमाम को मदिने से तूस बुलवाया इमाम गए तूस कई महीनों का सफर था मदिने से चल कर वहां पहुँचे जो नाके की मेहार पक्ड़े हुए था वोई इनसाँ जब वहां पहुँच गया अमाम को लेकर तूस में तो जाने लगा मौला हमें अजाज़त दीजे हम आपको यहां पे छोड़ चुके जैसे हो तैड ड्राइवर आया ड्रॉप करके चला गया मौला हम आपको यहां ड्रॉप करके जा रहे हैं आपको छोड़ के जा रहे हैं मौला खुदाहाफिज इमाम ने का ऐसे कैसे खुदाहाफिज हमें लेके आए हो हम किसी की महनत को बगएर अजरत छोड़ते नहीं हैं हम किसी की महनत को जाया नहीं जाने देते अब समझे ना अब समझे और पहचाने अपनी अजमत को मजलिस सिर्फ शीरमाल के लिए नहीं होती है मजलिस सिर्फ जाहरी तबर्रक के लिए नहीं होती बलकि जमाने का इमाम कहता है हम तुम्हारी महनत को जाए नहीं होने जेंगे जहां सारे लोग बिस्तर पे इस्तराहत कर रहे हैं अगर तुम हमारे नाम पे फर्श अजा पे आए हो तो इसकी उजरत हम जरूर अता करेंगे कभी आखिर में मौना बनाना की आयत और हिस्सा ये मिला हिस्सा ये है ही नहीं ये तो मेजबान ने अपनी तवानाई के एतबार से दिया है जिसकी जितनी तवानाई उसका उतना बड़ा तबर्रुक ये तैह है ना जिसकी जितनी बड़ी तवानाई उसका उतना बड़ा तबर्रुक मेजबान की तवानाई ये थी उसने दिया इमाम की तवानाई का अंदाजा कौन लगा सकता है इमान की दवानाई का अंदाजा कौन लगा सकता है हाँ मांगने का सलीका चाहिए मांगने की रविश होनी चाहिए हम आए किस लिए है हमारा हदफ क्या है हमारा मकसद क्या है मौला ने कहा सारबान हो ना तुम नाके की महार पकड़ के आए हो ऐसे थोड़ी जाने देंगे जो मामून ने दिया है वो अलग हमसे भी तो कुछ मांगो होगा तो यह होना तो यही चाहिए दुनिया वाले बहुत सी यह कहे देते कि अगर किसी जाकिर को पैसा दे दिया तो अब उजरत अल्लाह नहीं देगा शाहजादी नहीं देंगी इमाम क्या कह रहे है मामून ने जो दिया वो अलग हम भी तो कुछ देंगे तुमें हम भी तो कुछ अता करेंगे अरे जब एक ने दे दिया तो एक काम के दो उजरत कैसी मौला कहेंगा अगर हदफ मामून की उजरत होती तो बात वहीं खत्म हो जाती लेकिन तुमारा हदफ सिर्व मामोन की उजरत नहीं थी और इसी बात को तमाम जाकरीन और उलमा खतीब को जहन में रखना है अगर हदफ मेजबाद से उजरत लेना है तो यहीं बात खत्म हो जाएगी अगर हदफ इमाब जो उज्रत लेना है अगर पहले से तैय करके चले मेजबान से लेना है वही हदफ तो इसका मतलब उज्रत ही एक बार लेकिन अगर हदफ यह है कि रूजाए इमाम हदफ यह है उज्रत उन से लेना है हदफ यह है कि हम उन से मángगेंगे तो एक काम की उज्रत कई बार होगी सब अता करेंगे हर ذाद मकद्दस अता करेगी इसलिए कि बगहर ये तो ऐसा काम है नहीं जिसकी उजरत पब्लिक ते कर ले अर जो पब्लिक ते कर लेती है बात वही खत्म हो जाती है बात वही तमाम हो जाती है लेकिन जहां कुछ ते नहो वहां वो उजरत देते हैं मौला नहीं का कुछ मांगो हमसे मांगो अच्छा हमसे अगर इमाम कहें कुछ मांगो तो हम क्या मांगेंगे बहुत अचीव है था सारवान लेकिन बामारिफत सारवान था बामारिफत नाके की महार पकड़ने वाला था इसका मतलब ये कि नाका लेके चलना बुरा नहीं है मारिफत रख के नाका लेके चलो तो इससे अच्छा कोई नहीं अब समझे ना ये रिक्षा चलाना बुरा नहीं है ड्राइवर होना बुरा नहीं है गाड़ियां चलाना बुरा नहीं है अगर मारिफत इमाम है तो इसी में हदफ हो जाएगा यही तुम्हें मकसद तक पहुचा देगा है सारबान मौला ने का कुछ मांगो हम लोग जैसे होते मौला दिरहमो दीनार दे दीजे मौला थैलिया दे दीजे मौला अशर्फिया दे दीजे वापसी तक का हो जाए जाए तो घरवालों का खर्च चल जाए लेकिन उसने कुछ नहीं कहा का मौला अगर कुछ देना चाहते हैं कुछ अता करना चाहते हैं एक जुमला कह दीजे जो दुनिया के लिए भी हो आखरत के लिए भी हो आपके जबानी एक हदीश सुनना चाहते हैं आपके जबानी एक जमला सुनना चाहते हैं कभी हम मांगते कभी नहीं मांगते हम तो वो मांगते जो दुनिया में काम दे उसना का मौला ये नहीं चाहिए एक हदीश दे दीजे मौला एक जमला दे दीजे जो यहां भी काम दे जो मरने के बाद भी काम दे मौला ने कहा कि बहुत अच्छी बात कही है तुमने कलेजे से लगा लिया लगाने के बाद इस जुम्ले को कहा जिसे मैंने उन्वाने कलाम करार दिया था कुन मुहिबन लिआल मुहम्मद वैन कुन तफासिका मुहम्मद औ आल मुहम्मद के आशिक रहना चाहे गुनाहगार ही क्यों नहो अजीब बात है चाहे तुमसे गुनाही क्यों नहों जाए मैं सिर्फ जहनों को जिन जोड़ना चाहता हूँ मैं नहीं चाहता कि बहुत वाहवा हो जाए मैं नहीं चाहे ताकि बहुत तारीफ हो जाए और मैं बिल्कुल इस उन्वान से मजल्स को काम्याब समझता ही नहीं हूँ बलकि काम्याबी यह है कि उस तारीफ के साथ जहन अंदर से ज्छोड दिया जाए हमारे कलब अंदर से बेचैन हो जाए हम क्या हैं मौला ने का कुन महिबन लिआल मुहम्मद वइन कुन ताफासिका अगर तुम से अलानिया गुनाह भी हो गया है तो हमारी महबत को न छोड़ना हमारी महबत को न तर करना इस लिए कि अगर कोई तुमें नजात दिला सकता है तो हम बस हमारे अलावा कोई और नहीं अगर तुमें कोई बचा सकता है तो हम अगर कोई तुमें सीधे रास्टे पर वापस ला सकता है तो हम और हमारी महबत हमारी महबत के सवा कोई तुमें सीधे रास्टे पर नहीं ला सकती زمانِ امامِ سعادق علیہ السلام है और मैंने कही है यही पे एक दास्तान अर्स की थी इस दास्तान को कि امام का एक सहाभी है नजाशी नाम है सहाभी भी है कभी-कभी पी भी लेता है साथ में बैटता भी है और कभी-कभी शराब भी पीता है अजीब साथ में बेटने वाला है अच्छा हमारे अगर कोई ऐसा होता मौलाना साहब के साथ कोई ऐसे साहब बेटते तो मौलाना ही साहब की इज़त उतार दी जाती कि कैसों को बिठाते हैं पास में लेकिन इमाम क्या नहीं जानते थे इमाम क्या नहीं समझते थे कि ये शराप पीता है फिर मौला क्यों बिठा रहे हैं अपने पास मौला आवाज दे रहे हैं अगर इसे दोबारा कोई सीधे रास्ते पे ला सकता है तो हम अगर हम ही छोड़ देंगे तो पिर इसे सीधे रास्ते पे कौन लाएगा अगर हम ही इसे हटा देंगे तो पिर इसे सीधे रास्ते पे लाएगा कौन शराप पीता दा मौला का सहाबी भी था लेकिन ये काम करता था जब भी मौला से मिलने के लिए जाना हो इमाम सादिक से तो बाकाइदा मुसाफ करके ब्रेश वगेरा करके जो भी हो जैसे भी मुसाफ करके सौफ खाके हमारे याँ जैसे करते हैं और आए इमाम के पास ताकि दहन से मुशखस न हो जाहिरी एतिबार से लेकिन एक बात मैं यहीं पर रुक के और अर्ज कर दो मैंने कहा न कि वाहुआ के दर्मियान दिलों को जोड़ना भी है वो शराब पीता था लेकिन इतना सलीका था कि बस में इमाम में जाना है तो इस मुख के साथ नहीं जाना है बज में मासूमीन में जाना है तो इस मुझ के साथ नहीं जाना दहन साफ करके जाना है मुझ साफ करके जाना है मुझ में दबा के नहीं जाना मुझ में साइड में रख के नहीं जाना इसलिए कि बज में मासूम में जाना है शरावी था लेकिन इतना सलीका था मासुम के पास जाएंगे तो दहें साफ हो पार्ण मसाले लेके नहीं जाना है बस में मासुम में हैंगे कैसे जाएंगे मौसाफ करके जो गलतियां हुए उस्तिबाद था उसके बावजुद कोई हटा नी सकता लेके मासुम रुकते हैं अपने पास आता तो साफ करकी एक दिन हुआ ये कि सामने से आ रहा है वहीं पी के इदर से मौला आ रहे गली ऐसी है कि बंद गली है न इदर जा सकते न उदर जा सकते निगाहें चार हो चुकी है करे तो क्या भाग भी नहीं सकता कहीं दर्वाजा हो चला जाए वो आ रहा है उदर से इदर से जा रहा है इमाम सादिक जैसे ही उसने देखा मौला करीब आ गए उसने दीवार की तरफ रुख किया और ऐसा इज़ार किया जैसे अपना इज़ार बन ठीक कर रहा हो हम दीवार की तरफ मुँ करेंगे रुख कर लेंगे मौला पीछे से निकल जाएंगे हम आगे बढ़ जाएंगे लेकिन वो खुद कहता है मुझे थोड़ी देर के बाद महसूस हुआ मेरे कांधे पे किसी का हाथ है कांधे पे हाथ आया और हाथ आने के बाद इमाम का हाथ था इमाम ने एक जुमला कहा अगर कभी गुना भी कर लो तो हमसे मूँ न मोडना इसलिए कि अगर हमसे मूँ मोड लिया तो दोबारा तुम्हे कौन नजाद दिलाएगा तारीख कहती है इस दिन के बाद से नजाशी ने तौबा कर लिया फिर कभी शराब को हाथ नहीं लगाया एक बार गुनाहगार को गुनाह करने के बाद जो भगा दे वो हम होते हैं और गुनाहों के बावजूद जो उस दलदल से निकल ले उसे इमाम कहा जाता है सलवात समे महम्मद बावाला nya महम्मद मैं छो पयगाम देना चाहता हूं सब के लिए कभी किसी के साथ उटते बैटते हो किशको अपने पास מठाते हो ये तो ये गुना करते हैं ये ये गुना करते हैं करते हैं लेकिन अगर आप छोड़ देंगे तो उन्हें लेके कौन आएगा इस रास्ते पर अगर हम छोड़ देंगे तो फिर कौन उन्हें लेके आएगा बहुत से लोगे तो मॉलाना साहब वो फला मॉलाना है ऐसे ऐसे लोगों के साथ बैठते हैं जो महिले के बिल्कुल खास अफराद हैं और उनी के साथ बैठते हैं और बाकाइदा वो मुलाना साथ की भी इज़त उतारी जाती है क्यों बैठते हैं इनके साथ देखे समाज में कुछ अफराद ऐसे होते हैं जो मुकदस नहीं होते हैं मुकदस नुमा होते हैं जो मुकदस नहीं होते हैं तो हुर को हुर के उन बनाएगा अगर मौला सिर्फ अपने खेमे में रहेंगे तो जोहर को जोहर कौन बनाएगा अगर मौला सिर्फ अपने खेमे में रहेंगे तो वहिब को वहिब कौन बनाएगा यह जिम्मेदारी किसकी है गुनाहगार को उसकी हालत पे छोड़ देना दीन इसलाम नहीं है गुनाहगार को गुनाह के दल्दल से निकाल के लाना ये दीन इसलाम है इनी छटे इमाम के साहभी है मुफजल इबन अमर मौला के साहभी है ये रहते हैं कूफ़ या बसरा में गालिबन कूफे में कूफे से कुछ मुकद्दस लोगों ने लेटा लिखा इमाम सादिक को मौला आपके सहाबी हैं मुफजल इबन अमर और बहुत बड़े सहाबी जनसे नजाने कितनी रुएते नकलुई हैं आपके तुब अरबा देखें वसाईल श्याद है कि बहुत से रुएते जनाब मुफजल से नकलुई हैं आपके ये सहाबी हैं लेकिन आपको पता है मौला यहां पे ये इसलाम चौक में कैसे कैसे लोगों के साथ बैठते हैं उन्होंने नहीं कहाता है इसलाम चौक यहां पे जान पूर में वो कैसे कैसे यानि कूफे में वो कैसे लोगों के साथ बैठते हैं उन्होंने लिखा मौला जो यहां के कबूतर बाज हैं अच्छा कबूतर बाज उस दमाने में कबूतर ही को कहते थे साओधी यूएई भेजने वाले को नहीं कहा जाता था जिसे अब कहा जाता है भी वो कबूतरी उडाने वालों को कहा जाता था का मौला ये जो आपके सहावी है ना ये हम मुकद्दस लोग हैं हमें टाइम ही नहीं देते किसके साथ बैठते कबूतर बादलों के साथ जिनका सुबा से शाम तक काम है कबूतर उडाना और ये अच्छे नहीं समझे जाते समाज में और मौला आप वा सहाबी उनके साथ बैठता है उन्होंने शिकायत लिख कि इमाम सादी को लेटर मिला इमाम ने इनको जवाब नहीं दिया इमाम ने पलटके एक खत लिखा जनाब मुफजल के नाव ए मुफजल जैसे ही मेरा खत तो मैं मिले तो मिंबर पे जाना और जाने के बाद इस लेटर को पढ़ना सारा जवाब इन लोगा मिल जाएगा मौला खत लिखा इन लोगों ने जवाब इने दीजे मौला आवाज दे रहे बहुत से लोगों को मैं जवाब के काबिल भी नहीं समझता हूं वो चाहते हैं कि उनका जवाब भेजा जाए मैं उने इस काबिल भी नहीं समझता वरना उनके लिए एक तमगा हो जाएगा कि मैंने इमाम को लेटर लिखा था इमाम ने मेरे नाम पे जवाब दिया है इमाम ना मुझे जवाब दिया इमाम ने खत उन्हें नहीं लिखा इमाम ने खत लिखा मुफजल अबने عمر کو जैसे ही तुम्हे ये लेटर मिले आय मुफजल मिमबर पे जाना सब को इकठा करना मुकद्स जो अफराद हैं उन्हें बुलाना सब को बुलाने के बाद इस लेटर को पढ़ना जैसे मुफजल को खत मिला मुफजल गए मिमबर पे बुला लिया مسجدِ کوفہ میں سب کو آ جاؤ سارے لوگ آ گئے بہترین بہترین افراد جو سامنے سے بہترین تھے سب آ گئے مفضل نے لیٹر کھولا بسم اللہ الرحمن الرحیم اہلِ کوفہ تم پہ تمہارے مولا کا سلام ہو سلام کے بعد مولا عرض یہ کرنا چاہتے ہیں کہ ابھی مجھے پیسے کی بڑی ضرورت ہے دولت کی بڑی ضرورت ہے ہمارے چاہنے والوں کے اوپر پیسے صرف کرنا ہے پیسے خرچ کرنا ہے پیسے کے کمی ہو گئی ہے ایسا کرو پیسے کلکٹ کر کے بھیج دو امامِ صادق کے پاس مفضل نے پڑھنا شروع کیا اور پڑھنے کے بعد پھر مفضل نے کہا ہاں تو کون کون پیسے بھیجے گا جتنے سماج کے مقدس افراد تھے ایک ایک کر کے آرے میرے اوپر تو قرضہ ہے مجھے تو اپنی بیٹی کی شادی کرنی ہے میرے تو یہ کام ہے مجھے تو فلا کام ہے نماز روزہ کرنے والے ایک ایک کر کے کٹتے چلے گئے سجدہ کرنے والے ایک ایک کر کے کٹتے چلے گئے جو ظاہری مقدس باقی جو حقیقتاً مقدس تھے ان کے گفتگو الگ ہے ایک ایک کر کے کٹتے چلے گئے پیسہ کلکٹ نہیں ہو پایا مفضل نے کہا عجیب مرحلہ ہے پیسہ کلکٹ نہیں ہو پایا اگلے دن یہ خبر انہیں ملی جو کبوتر باس تھے جو مشہور تھے کہ اچھے لوگ نہیں انہیں پتا چلا ہمارے امام نے پیسہ منگوایا ہے ہمارے امام کو پیسے کی ضرورت ہے ایک مرتبہ سب اکھٹا ہوئے اور اکھٹا ہونے کے بعد جتنا امام نے کہا تھا اس سے زیادہ اکھٹا کر کے مفضل کے ہاتھ پہ لاکر رکھ دیا ایک مرتبہ مفضل نے کہا دیکھو نماز روزہ کرنے والے اور ہیں اور جب امام کو ضرورت پڑے تو مال خرچ کرنے والے اور ہوتے ہیں کبھی کبھی جو سامنے سے اچھے دیکھتے ہیں ہر مرحلے پہ اچھے نہیں ہوتے کبھی کبھی جو سامنے سے اچھے نظر آتے اور اسی لئے کہہ رہا ہوں کہ سماج کے سارے لوگ ایک جیسے نہیں ہوتے ہیں ہو سکتا ہے کسی میں نماز کی کمی ہو ہو سکتا ہے کسی میں روزے کی کمی ہو ہو سکتا ہے کسی میں عمال سالحہ کی کمی ہو لیکن बहुत सी ऐसी कौालिटी उनके अंदर होती है जो हमारे अंदर नहीं है बहुत सी ऐसी सिफाद उनके अंदर होती है जो हमारे अंदर नहीं मैंने खुद मुशाइदा किया है आपके घर में अगर कोई बीमार पर जाए तो रात के दो बजे, अगर कोई मदद करेंगा, तो ऐसे अफराद मदद करेंगे, अगर खूम देना पड़ जाए, तो अगर कोई बलड डोनेट करेंगे, समाज में ऐसे लोगों को इख्तियार करके, उस दल्दल से निकाल के, दीन की तरफ लाने की जिम्मेधरी हमारी है, अ इनकुन तफासिका अगर तुमसे अलानिया गुना भी हो गया हो तो मुहमद औ आल मुहमद की महबत को नहीं छोड़ना ये पहला जुमला मुला ने कहा इमाम रिजा ने किस से कहा भूल गए ना कि कि मेहाट पकडने वाले सारे बांजे किस मेहाँ against कि डराइवर से कि अगर फासिख भी हो गुनागार भी हो तो हमारी महबत तो नहीं छोड़ना अचा फासिख क्या है ये भी क्लियर कर दूँ एक होता है गुनाह एक होता है अलानिया गुनाह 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 है लेकिन फिस किसे कहते है यानि खुलन खुला गुनाह करना रोजा न रखना एक गुनाह है लेकिन माई मुबारक रमजान में यहीं अलानिया बैट के दोपहर में चाय पीना यह से फिस कहा जाता है बगेर उजर के सब के सामने यानि इसलम के अहकाम के पामाल भी कर रहे एक तो मांते हैं नहीं दूसरे पामाल भी कर रहे पहला जुमला आपके जहिन में आ चुका बात इसको यहीं तक रोकना चाहता हूँ आगे भी बड़ी बाते थी दूसरा जुमला वकुन मुहिबन लमुहिबीहिम असल बहस मुझे यहीं पे करनी और हम सब के उपर ये बात आती है लागू होती है मेरे उपर आप के उपर सब के उपर वकुन मुहिबन लमुहिबीहिम वईन कानू फासिकीन इमाम रर्जा कह रहे हैं आए मेरे चाहने वाले जो मुझे चाहते पहले तो ये कि मुझे चाहो एहले बैद को चाहो चाहे तुम से गुनाह क्यों न हो गया दूसरा जुमला जो मुझे चाहते हैं उन्हें भी चाहो चाहे वो गुनाहगार ही क्यों न हो बात बहुत आगे तक आ गई है सिर्फ एहले बैद को नहीं चाहना मुहिब बे आहले बैद को भी चाहना है आहले बैद के चाहने वालों को भी चाहना है चाहे वो गुनागार ही क्यों नहों अगर वो गलती पे भी है तब भी उन्हें चाहो इसलिए कि वो मुझे चाहते है अब अगर ये चीज हमारे अंदर उतर जाए ना तो जेतने भी हम गिरोग गिरोग में बटें सब खत्म हो जाएगा इसे चाहो इसलिए कि अहल अहल बैद को चाहता है अब हमारे अंदर जेतने गिरोग बटे जा रहे हैं यह सारी आनादव जाएगी चाहत होगी इसलिए कि यह महिब आल मुहम्मद है एक सलवात पर दे मुहम्मद वाले मुहम्मद अब समझे अब ये नहीं हो सकता हम अपनी अंजुमन वाले को चाहेंगे बस हम अपने महले वाले को चाहेंगे बस हम सादात को चाहेंगे बस हम गेर सादात को चाहेंगे बस हम सिर्व खान को चाहेंगे बस यह बस होई नहीं सकता हमारी चाहत इसलिए नहीं कि हमें अच्छा लगता है हमारी चाहत इसलिए है कि इसे अहल बैद अच्छे लगते है हमारी चाहत इसलिए है कि इसे मुहम्मद औ आले मुहम्मद अच्छे लगते है अपनी अना को ताक पर रखे उसे इसलिए चाहो कि वो आहले बैद को चाहता है अगर इसलिए चाहे कि वो आहले बैद को चाहता है तो आहले बैद इसलिए चाहेंगे कि तुम उनके चाहने वालों को चाहते हो अब कौन बचेगा है कोई जो बच जाए हम लोग तो क्यों नहीं चाहते नहीं थोड़ा सा हमसे अलग है ये थोड़ा सा हमसे जुदा है ये और मैंने अपनी कई मजलिसों में इस बात को अर्स किया है कि हमारे हैं वही होता है अंजुमन में बढ़ के कहते हैं ने बस हमें एक अंजुमन वाले बस अंजुमन बाजी बुरी नहीं अगर कभी आपने सुना मजलिस में के अंजुमन बुरी नहीं बुरी नहीं बहुत अच्छी चीज़ है बहुत बहतरी चीज़ है लेकिन वो अंजुमन बाजी नहों जो हम करती अंजुमन ने बनना बहुत अच्छी चीज़ है करवलाम इमाम हुसाइन ने भी तीन अंजुमने बना दी थी करवलाम इमाम हुसाइन ने तीन हिस्सा बाट दिया था अब उसे आप हिस्सा कहे दें जाए अपनी जबान में अंजुमन कहे दें ऐए जोहेर मैमना तुम्हारे हवाले है आई अभीम मैसरा तुम्हारे हवाले है आई अभास इयलमदार पल्ब लशकर तुम्हारे हवाले है यानि यह लशकर 72 है तीन हिस्सों मे बढ़ गया है लेकिन इसके बावजूद जब तजकिरा होता है तो मैमना मैसरा का तजकिरा नहीं होता 72 का एक साथ होता है नजम उन्तिजाम के लिए गिरो गिरो बाटना जरूरी है वरना एक नौहा कान नौहा पड़े और दो किलो मीटर की सफ लग जाए तो आवाजी न पहुँचेगी और ताल भी नहीं बैट पाएगा हाथ भी नहीं बैट पाएंगे नजम के लिए अंजमन बनाना जरूरी है लेकिन जब बाहर का आदमी देखे तो उसे बहत्तर एक जैसे नजर आएं चवराये पे जाके ये नहो कि पहले हम पढ़ेंगे पहले हम पढ़ेंगे नहीं वहाँ पहले पढ़ने के लिए मसाबगा नहीं हो रहा था करवला में पहले जहाद के लिए मसाबगा हो रहा था पहले कुर्बानी के लिए मसाबगा हो रहा था रिजा-ए हुसैन के मसाबगा था अपनी अना का मसाबगा नहीं था आप कितना भी पहले पढ़ने अगर इमाम हुसाइन के लिए है तो शाजादी है उस सफ में अगर इमाम हुसाइन के लिए नहीं है तो आगे चले जाएं शाजादी उनके साथ आएंगी जिन्होंने अपनी गुर्बानी दी है जिन्होंने अपनी अना को गुर्बान किया वाक्गन महिबन ले महिबीहिं वाइन कानू फासिगीन आहल बैद के चाहने वालों को भी चाहना चाहे वो फासिग क्यों न हो चाहे वो गुनाहगार क्यों न हो चाहे उन से खताएं क्यों न हो गई हो और इसलिए एक और मेयार दिये दे रहा हूं आपको अहल बैद का चाहने वाला चाहे जितना गुनाहगार क्यों नहो अहल बैद का गुष्मन चाहे कितना मुत्तकी परहिज़गार क्यों नहो उसके मकाबले में ये कहीं ज्यादा महभूब है हमें आहले बायत का दुश्मन चाहे जतना अबिद उजाहित क्यों नहो आहले बायत का मौहिब चाहे जतना गुनाहगार क्यों नहो मैं इमाम की इस हदीश की रोश्टी में कह रहा हूं ये मेरे लिए कहीं आजीज है वो मेरे लिए आजीज नहीं है इसलिए कि इनको बचाने वाले मौजूद हैं इसे बचाने वाला कोई नहीं है इसे बचाने वाला कोई नहीं है इसने उन्हें लीडर बनाया है जिनकी राहनुमाई बस दुनिया तक है बस और बस आपका कितना बड़ा लीडर क्यों नहो आपको राशन दे सकता है पांच किल कहां, दुनिया में, कहां, दुनिया में, है कोई लीडर जो कहे के दुनिया में मरने के बाद भी हम घर देंगे, है कोई, जितने भी आवास योजनाएं होती हैं, दुनियावी लीडर की वो दुनियावी आवास होते हैं, ये घर देंगे, अचा घर दे दी हम कितने साल का ये तो गारन्टी नहीं है आप जब मर गए तो घर दूसरे का आप मर गए घर दूसरे का गर मेरे नाम पर था यही का घर दिया यही की जमानत ली यहाँ खत्म हो गए हम उने मानते हैं जो यह नहीं कहते यहां देंगे वो bouncing मुष्मिल मराहल पे जब सब साथ छोगने जब म में हम रहेंगे हिसाब किताब में हम रहेंगे सिरात में हम रहेंगे और घर भी देंगे चो अपने जवार में देंगे एक सलवात पर दें मुहंमद वöyle मुहंम्ह चाहे वो फासिक ही क्यों न हो कैसे चाहा जाता है इश्क अहले बैद के चाहने वालों से कैसे दुनिया में हर योजनाओं में पैसे चंदा चालिस चालिस हजार देने वाले अपने परोस में अहले बैद का चाहने वाला भूका रहता है अगर उसकी खबरगीरी नहीं करते तो इसे ना यहां इज़त मिलेगी ना वहां इज़त मिलेगी नहीं मिलेगी इज़त तुम कैसा चाहते हो चाहत यह कहती है कि जिसे हम चाहते हैं वो भूका न रहे जिसे हम इश करते हैं वो प्यासा न रहे कि हम हर चीज़ में समझते हैं कि बरकत बरकत हम ये सोचते हैं कि मकान बना के बाहर हाजा मिन फदल रबी लिख देने से बरकत आ जाएगी नमबर दो के मकान से हाजा मिन फदल रबी लिखने से वो नमबर एक का नहीं होता वो रहेगा वैसे ही नमबर दो के फजल से लाके अल्ला का फजल यह नहीं होगा बरकत नहीं आती बरकत कसरत में नहीं होती है हम लोग यही समझते कसरत में बरकत है कसरत बरकत का नाम नहीं है बरकत कसरत का नाम नहीं है कसरत लगपती हो गए, करोड़पती हो गए, मिलियनर हो गए, बिलियनर हो गए आप अहले मस्क बन जाएं, बिल गेट्स बन जाएं आप कुछ भी बन जाएं कहा जाएगा साहिब बरकत हैं, बिलकुल नहीं बरकत अगर दौलत अपने लिए खर्च हो रही है तो ये दौलत बाई इसे बरकत नहीं है अगर दौलत अहले बैद के चाने वालों पे खर्च हो रही है तो ये दौलत बाबरकत दौलत है दौलत बहुत रहे चाहे जितनी ही हो जाए अगर अपने उपर खर्च हो रहे है, पबलिक के मिसाल नहीं दूँगा अपने सिल्फ की मिसाल दूंगा इसलिए कि पबली को बड़ा मज़ा आता है मुलाना की मिसाल दे दे तो उन्हें लगता है कि बहुत अच्छा हो गया हलाकि मैं आखिर मैं पल्टाओंगा जरूर एक सलवात पर दे मुहम्मद वाले मुहम्मद एक और सलवात पर दे मुहम्मद वाले मुहम्मद लिफाफे मिलते हैं जो मांगते हैं उनको मुबारक जो नहीं मांगते हैं उनको तो मुबारक होईगा मिले हुए लिफाफे मेरे जेब में आए आने के बाद अगर जितने भी लिफाफे मुझे मिले पैसे ये सारी दौलत मेरी अपने उपर खर्च हो रही अपने घर वालों पर खर्च हो रही तो ये कसरत की निशानी है बरकत की निशानी नहीं है मैं जहां तक ले जाना चाहता हूँ मैं फिर कह रहा हूँ दिनों को जेजोड़ना आए अगर ये पैसा जो मुझे मिला है मौलाना साथ को मौलाना साथ जो आपका पैसा है वो कितना खर्च किया जो माल इमाम था जिर वही खर्च किया जो आपका था वो भी कभी खर्च किया या नहीं अगर ये लिफावा पूरा अपनों उपर खर्च हो रहा है तो यह कसरत की निशानी है बरकत की निशानी निए बरकत यह है कि किसी को गुनाहों के दलदल से निकाल लिया जाए यह इप्तिदा में मैंने अर्स किया इरान में एक बड़े जाकिर थे दास्ता हैं सुनेंगे सुन चुके हैं फिर सुनें बगोर सुनें और जिन्हों ने नहीं सुना है अपनी दौलत को देखे हमारी दौलत किस काम की है नाम है आगा स्यद महदी किवाम माई महर्म का अश्रा खिताब फर्मा रहे हैं तेहरान में शाम गरीबां आखरी मजलिस पढ़ी आखरी मजलिस पढ़ के चलना चाहते हैं मेजबान ने मसाफिया किया लिफाफा दिया खामोशी से जेम में रखा रखने के बाद आगे बढ़ गए कहीं टौाइलिट जाने की भी जरूरत नहीं पड़ी कि गिन लिया जाए जेम में रखा हदिया गिना नहीं जाता हदिया गिना नहीं जाता हदिया गिना नहीं जाता रखा जेम में आखा सेयद मेहदी कवाम रखने के बाद उसे लेके आगे बढ़े तेहरान की गलियों से गुजर रहे साथ में एक साथी भी है मुसाहिब है साथ में एक जगा से गुजरे, रात की तारीकी है, बदनाम गली है, सड़क के उस पार कोई खातून खड़ी हुई है, आगा सेयद महदी किवाम ने देखा, शाम गरीबां, ये खातून उस पार खड़ी है, हयत भी कुछ अच्छी दिखाई नहीं पड़ती, उसकी हयत से मालूम है कि ये गुनाहों के दलदल में डूबी हुई हुई है, एक मतबह अपने साथी को बुला या आगा सेयद महदी किवाम ने, कहा जाओ उस औरत को बुला लाओ, उन्हां ने देखा आगा की तरफ, का आगा वो आपके काम की औरत नहीं है, वो आरत गुनाहों वाली औरत है, वो मौलाना साहब से कहे दो, उन्हें गलती हो गई, उन्हें इश्तिवा हो गया है, हाँ, ये उम्मत चाहे जैसी हो जाए, इसे अभी भी अपने आलिम पे भरोसा है, इस आलिम की जिम्मेदारी है, इन भरोसे को तूटने न दें, इस एतिमाद को तूटने न दें, उन्हाँ वो परवर्देगार के रास्ते पे चलने वाले हैं, का नहीं आगा आपको बुला रहे हैं, वो औरत आई, रोट ट्रास करके आई, आगा सेद महदी के पास, आगा सर को जोगाए हुए हैं, एक मरत जेब से, उसी लिफाफे को निकाला, जो आभी दस दिनों की महनत के बाद मिला है, कौन है जो इस लिफाफे को निकालेगा, निकाला और निकालने के बाद कहा, आए मौज़मा हाथ आगे कर, उसने हाथ आगे किया, लिफाफे को उसके हाथ पे रखा, का वादा करो, यह हुसाइन की अमानत है, जब तक तक तुम्हारे पास रहेगी, कभी घलत रास और सिर्फ लिफाफे पैसे नहीं, हमारी तिजारत का पैसा, हमारी नौकरी का पैसा, हमारे आम अफराद की मेनत का पैसा, अगर सिर्फ घर वालों पे खर्च हो रहा है, तो कसरत की निशानी है, बरकत की निशानी नहीं है, का मौज़मा अपने हाथों पे लो, इमाम हुसा इनने तुम्हें आता किया है आज शामे गरीबा है तुम्हें मालूम नहीं है मैं मसाइब की तरफ नहीं आया मैं सिर्फ दिलों को जिज़ोड़ा सबसे पहले अपने आपको खुद को वादा करो जब तक ये पैसा तुम्हारे पास है तक तक फिर इस गली में नजर नहीं आओगी फिर इस जगा दिखाई नहीं पड़ोगी ये कहा आगा मेहदी कवाम ने और देने के बाद पैसा सीधे अपने रास्ते पे चले गए एक साल का अर्सा गुजरा आगा कर्बला जियरत के लिए गए थे हरम इमाम हुसाइन से क्दम बाहर निकाला एक शख्स दौड़ता हुआ आया सलमुन आलेकुम आप ने का अलेकुमस्वलाब चलिए मेरी जवज़ा आपको बूलाती है लेके गए आपकी जवज़ा का हाँ मेरी जवज़ा आपको बूलाती है उसकी जौजा के करीब पुहुचे एग महज़बा खातून ऐक हजाब में खातून एक पर्दे में खातून खाड़ी हुई सरको जुकाए झारुकतार रो रही है आगा अगा पहचाना का नहीं पहचाना का मैं उस तारीक रात में खड़ी हुई वगुनाहगार औरत थी जिसके हाथ पे आपने इमाम हुसाइन की अमानत रखी थी आप रखे तो आगे बढ़ गए मैं एक घंटा बैट के रोती रही मेरा मौला किस किस पे नजरे करम करता है मेरा मौला किस किस पे नजरे इनायत करता है जो हुसाइन उस गुनाह के दलदल में डूबी हुई आउरत को नहीं भूलाता वो हुसाइन हमें भी नहीं भूलाता है वो हुसाइन हमें भी फरामोश नहीं करता आगा मैं रोती रही उस दिन के बाद मैंने तौबा किया ये पैसा क्या मैं दोबारा कभी इस राह में कदम नहीं रखोंगी मैं गई अल्ला की बारगाह में तौबा किया नतीजा ये हुआ कुछ दिनों के बाद तेहरान के एक बड़े बिसनेसमेन ये जो साहब हैं इनका रिष्टा मेरे लिए आया मेरी शादी हो गई और एक साल के अंदर हुसैन ने उस जगा से उठा के कर्बला बुला लिया अगर दौलत बैंक बैलेंस की सूरत में बैंकों मेरकी सर रही है तो ये दौलत किसी काम की नहीं अगर दौलत किसी को गुनाहों से निकाल रही है तो यहाज मह्दी किवाम की दौलत है एक सलवात पर दे मुहम्मद वाले मुहम्मद एक और सलवात पर दे मुहम्मद वाले लाले वाले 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 वा कभी भी अपने लिए ये न समझना कि दौलत ज्यादा आ गई तो ये बरकत वाली ये नहीं है अगर ये पर खर्च नहीं हो रही है तो कसरत की निशानी है बरकत की निशानी है वैसे ही खवातीन में आरतों में आप किसी ज़े पूछें कितना है आपके पास जेवर दो तोला, दस तोला, पचीस तोला, पचास तोला इतना ज्यादा दो सो गिराम हमारे पास है आधा किलो है कहा है का वो तो लाकर में रखा हुआ है पूरी उम्र में कितनी बार पहना पूरी उम्र में जो जेवर होता है औरतें कितनी बार पहें थी अब तो आर्टिफिशल का दौर चल ला है अब उसे निकालती भी नहीं क्या है वो रखा हुआ है लॉकर में रखा हुआ है लॉकर में रखा हुआ है लॉकर में रखा हुआ हुआ है पूरी हमर में पाक दस बार निकले का बस क्या है कि एक इतिबार इशे जो रखी हुई है ये कसरत की निशानी है बरकत की निशानी नहीं है बरकत क्या है हम लोग सिर्फ सुनते हैं खुश हो जाते हैं हम यह सोचते हैं कि आहले बायत को सिर्फ परवर्दिगार ने अता किया था लिए वैसे थे नहीं उनके अंदर क्वालिटी थी तब अता किया था उनके अंदर क्वालिटी थी तब अता किया था और आपके शायद यहीं इसलाम चौक में बहुत पहले मैंने एक मिशाल अर्श की थी के क्वालिटी होती है तब ही अल्ला अता करता है एक साथ तो कहते थे कि मौला अली का क्या कमाल है बाब खैबर उठा लिया अल्ला हमें ताकत दे हम भी बाब खैबर उठा ले वही सोचने वाली बात है मौला ने खुद ही कहा है कि मैंने इंसानी ताकत से नहीं उठाया मैंने अल्ला की दी हुई ताकत से उठाया तो अगर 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 आजकर पबजी खेलते हैं बच्चे जवार पबजी खेला करते हैं बच्चे कोई पबजी देखा कि किसी का मुबाइल में इस्टाल है और वो चल रहा है एक साथ ने लिया चाइनीज मुबाइल अब बिल्कुल पांसो बारा रहम का आदा जी भी मेमोरी है पांसो बार ये समझ ले प्रोसेसर भी खराब है उसका अर लेकर गए दुकान पर इस पे पबजी इंस्टाल कर दीजे तो पहले का भाई इसके अंदर सलाहियत ही नहीं है कि पबजी इंस्टाल हो भाई इसके अंदर सलाहियत ही नहीं का नहीं इंस्टा कर दीजे का सलाहियत नहीं है लेकिन जब ज्यादान जितर करते हैं तो को ठीकrom को तो पैसा चाहिए उस्ने कर दिया इस ठाल कर दिया है खोले पहला ही पेश कुला ताकि हैंक heh … मतलब अगर सलाहियत नहीं होती है और जबरदस्ती इंस्टाल कराओ तो हैंग होने लगता है अब मसला समझे 49 दिन तक बराबर हैंग क्यों हो रहा था नहीं है अलम तुम्हारे लिए नहीं चाहिए इंस्टाल करें नहीं है तुम्हारे लिए नहीं है तुम्हारे अंदर सलाहियत ठीक है इंस्टाल किये देते हैं नतीजा होगा कि एक ही पेश पे हैंग कर जाएगा और इसलिए उन्तालीस दिन के बाद फिर वहादी आ गया जहां कहां आगे बढ़बर के हमला करने वाला है सलाहियत होती है अगर सलाहियत है तो ठीक है इस्टालोगा एहल बैट अगर बाबरकत है तो इसलिए कि सलाहियत का मज़ाहिरा किया आया बस में नबी में एक शक्स साहिल आया है या रिसूल अल्लाख कुछ अता कीजे रिसुल मस्जिद strengthen नववी में अस्हाब को ज्रमुट है या रिसुल अल्लाख कुछ अता कीजे लिसुल अस्हाब की तरफ देगा ये भूका ये प्यासाः गरीब अलवतन है ये साहल है इसके पास लिबस नहीं है है को यता करने वाला सब सर को जुका के बैट गए मालदार होना और है बाबरकत होना और है पैसा ज्यादा हो तो गनी बन सकते हैं मुबारक नहीं बन सकते गनी बनना और है मुबारक होना और है मुबारक तो ऐसे होते हैं कि अभी कदम रखा है किसी को बालो पर मिल जाएं मबारक तो ऐसे होते हैं कि दुनिया से चले भी जाएं तो उनके नाम पे जिक्र करकर के अपने बजम को मुबारक किया जाए एक सलवात पर दे मुहम्मद वाले मुहम्मद एक और सलवात पर दे मुहम्मद सबने सरों को छुका लिया रसूल ने का ये कुछ नहीं देंगे वो सामने एक दर्वाज़ा दिखाई पड़ ला है सारे दर्वाज़े बंद हो गए वही एक खुला है मस्जिद नभवी के सारे दर्वाज़े बंद हो गए एक खुला है वो चले जाओ उस दर्वासे पे ऐसा होई ही नहीं सकता कि ना मिले साहिल पहुँच गया मैंने कहा ना अपने यहां लॉकर में रखे हुए जेवर कसरत की निशानी है बरकत की निशानी नहीं है साहिल पहुँच गया वहां पे है कोई मुझे अता करने वाला भूका हूँ प्यासा हूँ बेलेबास हूँ गरीब वतन हूँ सवारी नहीं है शाहजादी है कौन है नहीं अंदर से कहा कि देखो मेरे घर में इस वक्त कुछ नहीं है एक खाल है जानवर की जिसमें मैं बच्चों को खाना भी खिलाती हूँ इसी पे सुला भी देती हूँ इसे ले जाओ अपने काम में सर्फ कर लो उसने का नहीं मुझे खाल तो नहीं चाहिए जहरा के पास शाहजादी के पास सिर्फ एक जेवर था गलूबंद जो किसी ने लाके दिया था दसियों गलूबंद होने के बावजू जो अता न करें वो हम हैं हमारे घर की ओरती जहां सिर्फ एक जेवर है शाहजादी ने फौरण जेवर उतारा उतारने के बाद इसके हवाले किया जाओ ले जाओ बेज़ दो आवरत का अपना जेवर देना असान नहीं है जाओ इसे फरोग करके अपनी जरूरत पूरी कलो जेवर लेके आया मस्जिद में दोबारा रसूल ने का हो गई जरूरत पूरी का शाहजादी ने जेवर दिया है अपना हार दिया है गलू बंद दिया है का तो मैं क्या चाईए का मुझे खाना चाईए पानी चाईए मुझे स्वारी चाईए अपने घर तक पहुँ चाऊओन लिबास चाईए रसूल नेका है कोई ने जिवर को खरीदने का मैं खरीदूंगा जिवर को खरीदा कितने में का मुझे लिबास दे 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 खाना दे पाणी दे पानी दे सवारी दे जो मुझे वतन तक पहुंचा दे जλαब अम्मार यासिन ने सब दे दिया और देने के बाद जेवर लिया अपने गुलाम को करीब बुलाया करीब बुलाने के बाद कहा उसे कागज मेले पेटा खुश्बू मॉत्तर किया और गुलाम से का इसे ले जाओ शाजादी को वापस कर दो और अगर शाजादी ने ले लिया क्या हुआ पूरी दास्तान अर्जे की जैसे ही शाजादी ने जेवर लिया गिलाम मुस्कुरा ने लगा शाजादी ने पूछा मुस्कुरा के रहे हो का इस हर के बारे में सोच रहा हूं कि अतना बाबर कर जेवर है अपनी जगा से चला भूगे को खाना किलाया प्यासे को पानी किलाया पे लबास को लबास दिया एक खुलामा अजाद किराया जहां से चला था वही पहुत गया एक सलवात पर दे मुहम्माद वाले लाकर में बन्जेवर वही रह जाता है अल्ला के लिए दिया जाए तो काम करके वापस पलटाता है सब कुछ काम भी हो गया जहां से चला था वहाँ वापस भी पहुँच गया यह बाबरकत घर है जहां से हमें दर्स लेना है कैसे बरकतों को समेटना है कैसे बरकतों को लेना है हमने बरकतों को सिर्फ तबर्रुक में सोचा बस यह जो बठने वाला तबर्रुक है उससे कहीं बाबरकत तबर्रुक वो है जो आजा खानों में सजे रहते है इस घर में बरकत है यह घर कुल मुबारक है इस घर से दर्स लेने की जरूरत है मैंने अब्तदा में क्या अर्ज़ किया था कि मैं मुनासिबतों का ख्याल करके चलता हूँ इस घर से दर्स लेने की जरूरत है इस घर को दर्स देने की जरूरत नहीं है अब मैं एक और रुख की तरफ आना चाहता हूँ अगर किसी को बुरा लगे तो माजरत लेकिन चाहता हूँ वो आर्ज करूँ जो समाज की जरूरत है दर्स लेने की जरूरत है इस घर को दर्स देने की जरूरत नहीं है शाजादी से सीखने की जरूरत है शाजादी को सिखाने की जरूरत नहीं है इसलिए कि उन्हें अल्लाप ने सिखाया है वो वहाँ से सीखने आई हैं अगर अभी अकद आपिब कैमा अली और जनाविफातिमा का वक्त करीब आ रहा है पहली जिलिज रोज इस दिवाज मरजल बहरेन इमाम अलिय और जिनाब फातिमा की शादी का दिन कौन सा पहली जिलिज बहुत से शादियां होती है और हम लोग बरकते लाते हैं उन शादियों के तुफाइल में अगर हम बरकत लेना चाहते हैं उस शादी से तो उस शादी में हम अपनी चीजें वहां न भेजें हम वहां से इंपोर्ट करें एक्सपोर्ट न करें हम वहां से लें उन्हें सिखाएं नहीं हमने उस शादी से क्या सिखाएं हमने उस शादी से क्या लिया हम अपने अशार में हल्दी, कंगन, मसाफ, आर्दी, जुलुवा हूरे हल्दी मल लही है हूरे हल्दी मल लही है हल्दी मली क्यों जाती है हल्दी क्यों मली जाती है उप्टन क्यों लगाया जाता है का इसकी जिल्द नूरानी नहीं है इसमें कुछ चमक आ जाए है किसी हूर की मजाल की जो जहरा के जिल्द पे ओटन लगाए हम कुछ कह देते समझते नहीं कह क्या रहे है किसी की मजाल की वहां पे चमक लाए है किसी की मजाल अरे जिसके वारे में है कि जन्नत में कभी कभी अचानक नूर चा जाता है सब पूछते हैं अईले जन्नत हुआ क्या का फातिमा की कनीजे खास ने अपने महल की खिड़की से चेहरा बाहर निकाला आए जिसकी कनीजे खास चेहरा निकाले तो जन्नत दूरानी हो जाए है किसी में मजाल कि उसको उपतन लगाएगी उसको हल्दिया लगाएगी अपनी रस्मों को अपने तक रखिये वहां से इंपोर्ट करना सीखें एक्सपोर्ट करना ना सीखें उन्हें सिखाएं नहीं क्या करना है उस शादी ने जो पैगाम दिया उसे समझें उस शादी ने जो दर्स दिया उसे अख्जु करें शादी के दर्स में हम सिर्फ जहेज तक सिमट गए बस उस शादी का दर्स सिर्फ जहेज नहीं आए उस शादी के बहुत से दुरूस हैं जो हमें लेने की जरूरत है उस शादी के दर्स में सबसे पहला दर्स ये के इनसान अपनी हद पहचाने रिष्टा लेके कहा जा रहा है सब सब हर इनसान वरना क्या होगा फिर वही हैंग वाला सिस्टम कि रिष्टे लेके जाओगे सिस्टम हैंगर जाएगा सब गए रिष्टे लेके यहां तक कि रिष्टा उसका गया जहां कुछ कुछ कुफियत थी अब वैसे कुफियत नहीं आ सकती लेकिन कुछ तो देखो कुछ तो बराबरी हो मैं नसब की बात नहीं कर रहा हूं मैं शजरे की गुफ्टगो नहीं कर रहा हूं मैं अखलाक और किर्दार के गुफ्टगो कर रहा हूं मैं उस कमाल की गुफ्टो कर रहा हूं जो सिफाते हसना में आती है कुछ को ऐसी चीज़े हूं और पिर दूसरा मरहला जब इमामِ अली से उन लोगों ने खुदा के कहा मैं पॉइंट टू पॉइंट अर्स करना चाहता हूँ कुछ पेगांब पहुँच जाए इमामِ अली से उन लोगों न अर्स किया एक सलवाद पढ़ने मुहम्मद वाले मुहम्मद तर्शीफ ले आए अच्छा वक्त हो रहा है मैं तेजी एक साथ अपनी बात अर्स करूँगा जहाँ ठक जाएंगे बता देंगे इमामِ अली से जब उन्होंने का जाए ये रिष्टा लेके नوجوانों मैं आप से गुफ्त को कर रहा हूँ सबसे आप से जो कुवारे हैं उनसे खास तोर से डायरेक लड़की से बात किया या रसूल के पास गए किसके पास गए जहां दो तरफा इसमत है इमाम अली भी मासूम जनाब जहरा भी मासूमा जहां गलती का कोई शाइबा भी नहीं है जहां कोई इमकान भी नहीं وہاں معصوم بھی डाइरेक्त लड़की से गुफ्तगो नहीं कर रहा है गए तो लड़की के बाप के पास गए का अगर गर में बरकत लानी है शादी के तुफ़ैल में तो डाइरेक्त ग५्तगो ना करो बलकी जाओ वली से गुफ्तगो करो ताकि बरकत आए किस से गुफ्तु करना है ? वली से जहां कोई गलती के इमकान नहीं वहां वली का महामला यहां तो गलती के हजार दर्जा इमकान है क्या करना है ? लड़की के बाप के पास जाओ गए बाप के पास इमामِ अली सर छुका के बैट गए बोल ही नहीं रहे मैंने कहा उस दर्स में आप एक्सपोर्ट न कीजिए इंपोर्ट कीजिए सीखें कुछ नहीं बोल ले मौला रसूल मुस्करा रहे जनाब उम्मे सल्मा मुस्करा रहे इसलिए खाने उम्मे सल्मा में थे मुस्करा रहे रसूल नका अली कुछ बोलोगे का या रसुलल्ला क्या बोलूँ अब देखें आप गुफटगू कहां से होती है या रसुलल्ला बच्पन में आपने पाला आपने देखा क्या अच्छाई है मेरे अंदर आप जानते हैं क्या कमी है मेरे अंदर कोई कमी नहीं है लेकिन सलीक गुफटगू है आप जानते हैं नशेबो फरास क्या है आप जानते हैं मेरी जिन्दगी कैसे गुजरी है आप जानते हैं मैंने हर मरहले पे आपका साथ दिया है या रसुल आप जवान हो गया हो जवानी का तकाजा इस दवाज होता है जवानी की ज़रूरत शादी होती है या रसुल आल्ला रिष्टा लेके आया हो बात की अब्तिदा देखें बात की इंतिहा देखें ये भी कहा आप अच्छाई जानते हैं ये भी कहा आप बुराई जानते हैं ये बताया कि जब लड़के के रिष्टे को लेके जाओ तो कैसे बात करनी है सिर्फ ये ना बताओ कि वो आफीसर है करोड रुपए कमाता है उसके तहत में हजान लोग हैं उसके सामने ये काम करते हैं वो ये है वो वो है बताओ भी तो कि सिड़ट भी पीने वाला है बताओ भी तो कि रात रात भर जागने वाला है بتاؤ بھی تو कि देर में घर आने वाला है सिर्फ अच्छाई नबताओ खराबी भी तो बताओ सिर्फ अच्छी अच्छी चीज़ें नबताओ सारी चीज़ें तो बताओ ना कि क्या है भे उसके अंदर ये तो बता देते हो कि बाहर है ये नहीं बताते कि शादी होने के बाद अब वापस नहीं जाएगा मौला ने सब कुछ बताया रसूल ने का कब से मुझताक था कि तुम अपनी जबानी यार से करो आई आली तुम्हारा आग्द फातिमा का आग्द जमीन पे भी होगा आस्मान पे भी होगा आई आली आस्मान पे जो आग्द पढ़ रहा है परवर्दगार ने सारी महफिल जमा कर ली है और महफिल जमा करने के बाद आवाद दी फरिश्टों में जो सबसे बेहतरीन खुटबा पढ़ने वाला है उसे बुलाओ क्या है जो सबसे अच्छा खुटबा पढ़ने वाला इसका मतलब निकाह में भी देखना चाहिए कि कौन अच्छा अदा कर सकता है वरना कितनी निकाह तो सुनने में आते ही है किलिपाती रहती एक निकाह मैंने खुट सुना अलड़के लड़की ने आपस प्ड़ लिया खुद ही बगister कर चो ता है लेकिन सीटा क्या जारी क्या उनकाह तो मुकिलہ की आपके मुकिल का अपने मुकिला से निकाह कर रहो हो रहा है अपने दोनों के दरमीयान अगर उस शादी की बरकत लाना क्या फरिष्टे इतने थे सबकी जबान अच्छी थे का नहीं इसमें जो सबसे फजी हो बलीग है उसे बुलाओ अलियो फातिमा का मसला है शादी है अलियो फातिमा वो अग्द पढ़ेगा अग्द हो गया जमीन पे किसने पढ़ा खुद रसूल ने पेगंबर ने अग्द जारी किया क्यों इसलिए कि जो सबसे बहतरीन है उसी को अग्द पढ़ने का हक है बास समझ गए तारीख के सफ़ाद को पलटने पीछे रसूल ने क्या का जो सबसे बहतरीन है अग्द पर्ण ने कहा कोई सी को है कि सल्मानों, अब उसर कुछ अर्से के बाद, रुखसती बाद में हुई थी, ऐ सल्मान एकंबर, जाओ मस्जिद, मस्जिद में जाके, एलान करो कि चलो, अलियो फातिमा अलेहमस्सलाम का वलीमा है, किसे बुलाया है, वी आई पीस को, किसे बुलाया है, अपना इस्टेटस खाने वालों को, किसे बुलाया, अपनी दोस्तीकार नहीं, वहाँ, मस्जिद ही में शादी हुई, पहली बात ये भी अर्स कर दो, शादी भी मस्जिद मोई, निकाह भी, तो इस में भी देख ले, कि निकाह मस्जिद में हो, वरना, हम लोग हाल में करते हैं, अगर कही तो मस्जिद में करें क्यों है, इसलिए, हाल में हर चीज़ बरकत लाती है हाल में, जहां शाम में मेरा निकाह है आपका निकाह है, दिन में वोही डीजे बज़रा था डीजे बज़रा था बरकत आएदे circuit आ, तो इसलिए हमारे लिए मासूमिन ने बनाती है और हमारे हैं जो बारात में सिर्फ होने जाते हूं वहां बैटते ही नहीं उनको अधिसे के साथ कोई मतलबी नहीं होता इसले के वो बरकत लेने लेने नहीं आए वो खाना खाने आए हैं एक सलवात पूल्ट है मॉहम्मद वाल्म तो वहां लेकिन पे सोहागा हो जाता है और बेतर हो जाता है जाओ कंबर सल्मान वी-ाइ-पी लोगों को नहीं मस्जिद वालों से को अलियो फातिमा का वलीमा है कह दिया हमारे आभी हम यह कर सकते हैं बहुत आराम से कर सकते हैं अपने आपी दो-तीन दिन पहले और जगिया इस बात को कि आप बुला सकते हैं आपने सबको दावत दे दी जितने आपके दोसें सबको बुला लिया बुला लीजे बड़े हाराम से लेकिन मस्जिद वालों को भी बुला ले ताकि बरकात आ जाए कितने लोग रहते ही हैं मस्जिद में और अगर चाहते हैं कि और कम को बुलाना तो सुबा की नमाज में चले जाएं सुन्नत भी अदा हो जाएगी कम लोग भी आएंगे बरकत भी चली आएगी एक और सलवात पुदे मुहम्मद वाल मुहम्मद हो गया वाल इमाम रुखसती हो रही बस आगे आखरी मरहले तक रुखसती हो रही है रुखसती में हमारे यहां की लड़कियां भी रोती है जनाब जहरा भी रोही हमारे यहां की लड़कियां रोती है क्यों बाबल की गलियां छूट रही है यही है शायद जुमला वो माइका छूट रहा है वो चोखट छूट रही सहलियां छूट रही है अफराज छूट रहे है घरवाले छूट रहे है अब कैसे मिलेंगे यह अब कहा मिलेंगे कभी कभी आना होगा पता नहीं सुसराल कैसा उस घर की बरकत देखे जनाब जहरा की शादी की बरकत अबकी जब शादी का तस्किरा करेंगे ना तो हल्दी मुसफ से आगे ये भी सोच लीजेगा लड़कियां रोती हैं घर छूट रहा है रुखसती हो रही जनाब जहरा भी रोने लगी रसूल करीब आए बेटी क्यों रो रही नूर के एक टुकड़े से रुखसत हो के दूसरे टुकड़े के हाँ जा रही हो एक टुकड़े का नाम मुहम्मद है एक का नाम अली है सलवाद पढ़ दे मुहम्मद अब एक क्यास जारी दूसरे क्यों रो रही है तसवर कर सकते जनाब जहरा ने क्या कहा हमारे हैं कभी सोचा भी नी जा सकता किसी के रुखसती हो रही हो और कोई जाके कहे देखी अरे इनकी रुखसती देखके तो फ़ला की मयत याद आगई कि अतना अच्छा जनाज़ा उठा था कोई कह सकता है नहीं कह सकता अगर वो कहेगा तो उसी की मयत उड़ जाएगी हम्मत नहीं है किसी की कहें लेकि क्यों इसलिए कि शादी के मरहले पे मौत इसलिए नहीं रोती कि पलट के आना नसीब नहीं होगा मैं जानती हूँ कि अगर मैं ना आई तो बराबर आप ही सलाम करने आते रहेंगे ये दर को हजीम दर है आप आएंगे बराबर सलाम करने मैं रो इसलिए रही हूँ कि इस छोटे सफर से वो बड़ा सफर यादा गया है ऐए बाबा जब मैं आपके घर से अली के घर में जा रही हूं इतना छोटा सफर आप ने इतना जहेस दे दिया इतना जादे राह दे दिया जब हम इस सफर से आखरत के सफर पे जाएंगे जो सफर आजीम है इस सफर में लड़की के साथ एक औरत भी चली जाती है उस सफर में साथ में कोई जाने वाला नहीं इस सफर में जाके वापसी भी नसीब होती है आखरत के सफर में कभी वापसी नसीब नहीं होती है कोई दुनिया में उस सफर को याद करने वाला लेकिन शादी से भी उसे याद करके जो बरकत निकाल ले उसे फातिमा कहते है या रसुल आला मैं जा रही हूँ लेकिन मज़े यकीन है आप बराबर आते रहेंगे और हुआ ही यही छे महीने तक लगातार रसुल उस दर पे आते थे और सलाम करते थे असलाम आलेकुम या अहल बैतिन नबुवा ए अहल बैतिन नबुवा आप पे सलाम हो घर वालों ने वालिदें की मजलिस बपा की है एक ही मुसीबत जिसमें मा की मुसीबत भी है जिसमें बाप की मुसीबत भी है वही शाहजादिये कौन है इनकी मुसीबत जो हम सब की माँ है अली उम्मत का बाप है जिस दर पे आखके रसूल बराबर सलाम करते हूं अगर कभी शाहजादी के कानों में ये आवाज आए अब अलहसन को बाहर निकालो अल्लादर तारीख कहती है जनाब फातिमा को तो पहले यकीन ही नहीं हुआ का उस घर में आख लगाओगे यहां पे फरिश्टे नाजल होते हैं का हम आख लगा देंगे जिसमें हसन हैं जैसे छोटे छोटे बच्चे हैं उस घर में आख लगाओगे का वहीन होते रहें हम आख लगा देंगे दर्वाजा जलाया गया जलता हुआ दर्वाजा है फातिमा दर्वाजे के पीछे है अब शेख मुफिद ने जो रिवायत नखल की है कि एक तरह पंद्रह सत्रह अफराद अंदर अकेली फातिमा वो भी उन अयाम में जिन अयाम में कहा जाता है ज्यादा ताकत ना लगाओ जिसमें अउड़ो के लिए कहा जाता है ज्यादा ठाकत का इस्तेमाल ला करें एक तरह पंद्रह सत्रह अफराद एक तरह अकेली फातिमा अली का दिफा करना है इमामत का दिफा करना कब तक दिफा करती ही दروازा अपनी जगा से उकھडा फातिमा दरो दिवार के दर्मियाना इस जमीन पे गिरी अब रिवायत कहती है नीचे फातिमा जलता हुआ दर्वाजा शाजादी पे अश्किया एक एक करके गुजरते रहे अजरुकमलिल्ला जनाब फातिमा पे खशी का आलम है एक मतबा आख कब खुली शेखमफिद कहते हैं कि महसूस हुआ जली के आबा की हवा गुजर रही है फारण फातिमा ने आख खोल दी ली के दामन को पकड़ लिया मैंना ले जाने दूँगी मैंना ले जाने दूँगी फातिमा करें नहीं मैं अली की महाफिजा हूँ उस मलौन ने नियाम को निकाला फात्मा के आदों पे नियाम मारना शुरू किया दस्ते फात्मा से अदामा ने अली छूटा अली को लेके आगए मजजिद नबवी में फात्मा ने रिदासर पे डाली मजजिद नबवी के खरीब आई अब अलहसन को छोड़ दो वरना सरके बाल भी खेड़ दूँगी अली को लेके वापस आगई मैं कहूंगा फात्मा मुबारख को जमाने के इमाम को बचा लाई लेकिन हाई रे जैनाब इदर जखे में में कदम रखा फजा में आवाज गो जी अलाकत को तलल हुसेहन आई तुँआ की मसीबध एक तरफ लेकिन कुछ अली के मसाहिब भी बयान कर दो मा की मसीबध सुन रहे हैं बाप की मसीबध सुन ले अली के मसाहिब आगर सुनना है तो बस एक जमले में देखें जब गं जーダादा होता है तो कहाई यह जाता है भाई रो लो ताकि गम हलका हो जाए मैं शाहजादी से कहूंगा शाहजादी आपने तो मरसिया पढ़ लिया आपने तो बेंड कर लिया लेकिन हाई रे मजलूम अली अली तो रो भी नहीं सकते मौला कह रहे मैंने सब्र किया मेरे गले में हड़ी थी मेरी आखों में खसोखाशाक था सब्र करते रहे आली यहां तक के रुएत कहती है जब फातिमा को ले जाके कबर के हवाले किया कबर बंद कर दिया अब यहां से आगा अंसारियान के एक मसाइब अर्ष करना चाहता हूं मैंने कही जगा पे अर्ष किया आगा अंसारियान कहते है जब आली ने फातिमा की कबर को बंद कर दिया सारी दुनिया के मुश्किलाग को हल करने वाला अली अब खुद हैरान और परेशान है जाए तो कहा जाए जाए तो कहा जाए आकां सारियान पर गखते हैं जानते हो वजा क्या है वजा ये है फिर वो एक दास्ता नर्ज करते कि हम लोग हच पे थे मैदाने मेना या अरफात में हम लोग देखा एक शफ जारु कटार रो रहा है उसके करीब गए भाई क्यो रोते हो क्यों कि या करते हो उसने का मैं और मेरी जौजा हम लोग हच के लिए आए थे मेरी जौजा का इंतिकाल हो गया वो दुनिया से चली गई मैंने का भाई सबर को अल्ला की यही मर्जी है का सबर तो कल ले हम अपने लिए नहीं रोते मेरे चार छोटे छोटे बच्चे आगास सबरों तो कल लिया है लेकिन अभी जब वैपस एरपोर्ट पलट के जाएंगे ना बच्चे आएंगे कदमों से लिपट के कहेंगे अम्मा का हो है अम्मा का आगई हम किसे किसे साहरा देंगे अगान सारियान कहते हैं फातिमा की कबरों बंकर गया लिया ही सोच रहे अभी घर में जाएंगे जैनबों में कुल्सूम खदमों से लिपट जाएंगे एवाबा अम्मा को छोड़ाए एवाबा अम्मा को वस्या लम्मा को इनना लिल्लाह वा इनना इलेह राज़उन रदन बिकजाईह वतस्लीम लिए इलाही बहक्त जाहरा वभीहा वबालिहा वबनीहा वस्र्र मुस्तादाविवीहा परवर्दिगार हमार इस मुक्तसर से मजलिस आज़ा को कबोल फर्मा जाएं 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 भी शियान है दर कर्रार उनकी जान माल इस्थ वाबरू के हफाज़त फर्मा हम्में जो बीमार हैं उनकी बीमारी को दूर फर्मा हमें जो मकरूस हैं, उनके खर्दों को अदा फर्मा मजारात मकद्दसा के हफाज़त फर्मा परवर्दिगार जिन मरहुमीन के लिए मंजलिस के निकात किया कि उनको जवार रहमत में जगह अता फर्मा हमारी इमाम के जहूर में ताजील फर्मा हमें उनके आवान और अंसार में शमार फर्मा सुरह हम्द और सुरह इखलास के इतलाओत फर्मा कर मरहुमीन के अरवाह को इसाल फर्माए मुहम्मद मुस्लिम और मरहुमान मरी बीबी मुषमी बीबी कि लुटे oran गजाद कि लुटे लुटार कि लुटा